तो दोस्तों आज हम छः प्रकार की रेसिपी बनाएंगे, जिसमें से हम चार स्वीट की रेसिपी बनाएंगे और एक सब्जी की और एक नमकीन समोसे की। तो फर्स्ट रेसिपी हम बनाएंगे चाशनी वाले साबूदाना बर्फी। तो दोस्तों Raj Halwai Recipe में आज बन रहा है साबूदाना बर्फी। और साबूदाना बर्फी हम बनाएंगे चाशनी वाली। तो चलो देखते हैं चाशनी वाली साबूदाना बर्फी कैसे बनती। उसके लिए हमने एक कप साबूदाना लिया है, जो वजन में 200 ग्राम है। इसको बिल्कुल फ्रेश साफ़ करने के लिए थोड़ा सा पानी में हम डाल देते हैं। इसको ज़्यादा देर नहीं डालना, बस थोड़ा सा डाल दे, इसका पाउडर उतर जाए, ज़्यादा नहीं, बस तुरंत हमने धो के और इसको एक छाननी में निचोड़ देना, जिससे ये बिल्कुल फ्रेश साफ़ हो जाता है। उसके बाद हम छाननी में इसको छान लेते हैं और सारा पानी इसका निकल जाए। इसको ज़्यादा देर पानी में भिगो के नहीं रखना होता है, सिर्फ हमने डाला, हाथों से हिलाया, तुरंत हमने छाननी में पलट दिया। इससे ये होता है कि साबूदाना मुलायम नहीं होते। अगर जितना देर पानी में आप डालोगे तो ये फूलने लगता है। इसको फूलने में ज़्यादा देर नहीं लगती, सिर्फ ये दस मिनट में फूल जाता है। इसलिए आप पानी में डालकर तुरंत छाननी में निचोड़ दीजिए। उसके बाद इसको एक मलमल के कपड़े पे फैला देते हैं। मलमल का कपड़ा हो या साफ़ अपने घर में और भी कपड़ा हो, इस तरह हम फैला देते हैं, जिससे पानी सारा सूख जाता है। इस तरह हम कवर करके और सारा पानी सुखा लेते हैं। ये देखिए, दो तीन परत देके और इसका पानी सारा सुखा लेते हैं। अब ये अच्छी तरह पानी सूख गया है। अब क्या करेंगे, इसको हम थोड़ी देर भूनेंगे। और भूनने से ये होता है कि हमारे साबूदाना अच्छी तरह रोस्ट हो जाते हैं और रोस्ट होने से ये बर्फ़ी हमारी टेस्टी बनती है। तो ये देखिए, इस तरह हमने कपड़े पे अच्छी तरह फैला के इसका पानी निकाल दिया है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको एक पैन में हम रोस्ट करेंगे। ये देखिए, यहाँ मीडियम फ्लेम पे हमने गैस ऑन किया है। एक पैन रखा है, पैन हल्का सा जब गर्म हो जाता है तो इस तरह हम साबूदाना ऐड कर देते हैं। ये देखिए, और इसको हल्के हल्के सेक पे हम रोस्ट करेंगे, ज़्यादा नहीं, सेक लो मीडियम पे होना चाहिए। और इसको हम देर तक रोस्ट करेंगे जिससे ये अच्छी तरह रोस्ट हो जाए। और इसको हम दोबारा पीसेंगे मिक्सी में, इसलिए हमें अच्छी तरह इसको रोस्ट करना होगा। पूरे कड़ाकेदार जब ये रोस्ट हो जाता है तब मिक्सी में पीसा जाता है। तो इस तरह हम पहले इसको रोस्ट करेंगे। ये इतना रोस्ट होता है, जब ये रोस्ट होता रहता है तो ये चट चट की आवाज़ होने लगती है, अच्छी तरह ये फूटने लगता है। तो इस तरह हम रोस्ट करते रहते हैं। जब हल्का हल्का ये ब्राउन सा हो जाता है तब ये पूरा रोस्ट होके तैयार हो जाता है। फिर हम क्या करते हैं, गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको हम उतार के एक प्लेट में डाल देते हैं, जिससे ये थोड़ा ठंडा हो जाए।
ये देखिए, इस तरह हमने प्लेट में डाल दिया। उसके बाद में क्या करेंगे, इसको ठंडा करने के बाद हम मिक्सी करेंगे और भी इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। उससे पहले हम आपको दिखाते हैं कि साबूदाना पूरा कड़ाकेदार चाहिए। ये देखिए, चार दाने हम इसको कप से इस तरह तोड़ देते हैं तो कड़ाक से टूट जाता है। मतलब इतना अच्छी तरह रोस्ट होना चाहिए तब हमारा साबूदाना का पाउडर बेस्ट बनता है। तो बस हम मिक्सी की जार में डाल के इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा हम डाल के जब मिक्सी करते हैं तो ये फाइन पाउडर बन जाता है। तो छोटे जग में हम पीसते हैं तो जल्दी फाइन पाउडर बन जाता है। तो इस तरह हम फाइन पाउडर बना लेंगे। बाद में हम ये पाउडर छान लेते हैं। ये देखिए, जिससे इसमें कोई मोटे दाने अगर रह जाते हैं तो बस ये छान के हम दोबारा इसको मिक्सी कर लेंगे। तो इसमें मोटे दाने है नहीं, बिल्कुल ये फाइन पाउडर है, छान के सारा निकल जाता है। अगर इसमें कभी-कभी मोटा सा रह जाता है तो इसको हम दोबारा मिक्सी कर लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह ये बिल्कुल फाइन पाउडर बन के तैयार है। इसमें बिल्कुल कुछ नहीं निकला, पहले से हमने फाइन बना दिया। और ये देखिए, यहाँ हमने लो मीडियम सेक पे गैस ऑन किया है और हाफ कप इसमें घी ऐड किया है। जब घी हल्का सा गर्म हो जाता है तब ये हम पाउडर ऐड कर देते हैं साबूदाना वाला, और इसको हम घी में थोड़ा सा भूनेंगे। ये देखिए, जिससे अच्छी तरह ये भून जाए। साबूदाना में लेस बहुत बनती है, जब हम किसी दूध में डालते हैं या हम किसी चाशनी में डालते हैं तो इसमें लेस ज़्यादा होती है। साबूदाना बहुत चीड़ा बनता है, इसीलिए हमें इसमें घी ज़्यादा ज़रूरी है। घी हम ज़्यादा ही मात्रा में ऐड करेंगे। यहाँ हमने आधा कप पहले ऐड किया है, एक चम्मच घी हमने और ऐड कर दिया और इसको अच्छी तरह हम भून लेते हैं इस पैन में। ये देखिए, अच्छी तरह जब ये भून जाता है तो थोड़ा चीड़पन इसका ख़त्म होता है। तो इस तरह जैसे हम आटा भूनते हैं, बेसन भूनते हैं, उसी तरह हम इसको भून लेते हैं। बस ये ध्यान रहे, इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल लो मीडियम सेक पे भून के तैयार करना है। तो इस तरह हमने भून के अच्छी तरह तैयार कर लिया है। उसके बाद में हमने मीडियम फ्लेम पे गैस ऑन किया है, एक कढ़ाई रखा है, इसमें हमने हाफ कप पानी ऐड किया है और एक कप इसमें हम शुगर ऐड करेंगे, चीनी ऐड करेंगे। तो इसकी हम चाशनी बना लेंगे। हम चाशनी वाली साबूदाना बर्फ़ी बनाएंगे, इसलिए हमने पहले चाशनी बना लेना है। ये देखिए, चाशनी हमारी अच्छी तरह जब पतली तार पे हो जाती है तब हमारी चाशनी बनके तैयार होती है। तो इस तरह हम पहले गर्म कर लेते हैं, थोड़ी देर बाद में शुगर मेल्ट हो जाता है और अच्छी तरह गर्म होके उबाला आ जाता है। अब ये देखिए, अच्छी तरह उबल गया है। अब थोड़ी देर पकाने के बाद ये बस ये पतली तार पे हो जाती है, ज़्यादा तार भी नहीं करना, बस ये पतली तार पे बन जाए। ये देखिए, इस तरह ये पतली तार वाली चाशनी बन जाती है। बस हमारी चाशनी कंप्लीट है। अब क्या करेंगे, इस चाशनी को उठाकर हम इस साबूदाना वाले इंग्रेडिएंट्स में डाल देंगे।
उसके बाद चाशनी को हम साबूदाना में अच्छी तरह मिक्स करते जाएंगे। अब जैसे जैसे हम मिक्स करेंगे वैसे वैसे साबूदाना अच्छी तरह मिक्स हो जाता है और धीरे धीरे ये गाढ़ा सा हो जाता है, क्यों साबूदाना में लेस बहुत होती है और ये तुरंत गाढ़ा हो जाता है। ये देखिए चाशनी तुरंत हमारी अब्जॉर्ब कर लिया और ये पूरी गाढ़ी हो गई। अब क्या करेंगे, अब इसमें टेस्ट के लिए इलायची पाउडर ऐड करेंगे। थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर देते हैं और इस साबूदाना की बर्फ़ी में थोड़ा खोया भी ऐड करेंगे, तब ये टेस्टी बनता है। तो यहाँ हमने इलायची पाउडर ऐड किया है। उसके बाद इसमें हम खोया भी ऐड करेंगे। खोया इसमें ऐड करेंगे हम डेढ़ सौ ग्राम। डेढ़ सौ ग्राम खोया ऐड करेंगे तब हमारी साबूदाना वाली बर्फ़ी टेस्टी बनेगी। तो यहाँ हमने डेढ़ सौ ग्राम फीका खोया लिया है, प्लेन खोया लिया है और इसको हम साबूदाना वाली बर्फ़ी में मिक्स कर देंगे। ये तुरंत मिक्स हो जाता है। चाशनी भी अभी गर्म है और साबूदाना भी जो हमने भून के रखा था वो सारा अभी गर्म इंग्रेडिएंट्स है, तुरंत खोया हमारा मिक्स हो जाता है। अब इससे बर्फ़ी हमारी बहुत टेस्टी बनती है। अब यहाँ देखिए थोड़ा-थोड़ा ये घी छोड़ देती है और जैसे जैसे ये ठंडा होती है वैसे वैसे ये दोबारा अब्जॉर्ब कर लेती है। ये देखिए जिस तरह हम मिक्स करते जाएंगे ठंडी होती जाएगी, वैसे वैसे घी भी अच्छी तरह अब्जॉर्ब कर लेती है और थोड़ी देर बाद ये अच्छी तरह टाइट हो जाती है। ये देखिए इस तरह गोली बनने की अवस्था में आ जाती है। जितना ही ठंडी होती है उतनी ये टाइट होती जाती है। और जब ये गोली बनने की अवस्था में आ जाए तो बस इसको आप ट्रे में डाल के हाथों से प्लेन कर दीजिए। ये देखिए हाथों से हम प्लेन कर देते हैं बर्फ़ी की शेप में। मोटी पतली जैसे आपको रखनी वैसे आप रख सकते हो। और इस तरह ये चाशनी वाली हमारी जो बर्फ़ी है साबूदाना वाली, ये बहुत टेस्टी बन जाती है। इसमें हमें खोया ऐड किया है इसलिए ये ज़्यादा टेस्टी बनती है। और इस तरह हम इसके ऊपर बर्क पिस्ता जो भी हमारे पास है वो हम लगा देते हैं। नहीं है तो नहीं सही, आपके पास नहीं है, अगर है तो लगाइए, नहीं है तो ना लगाइए। हमें तो बर्फ़ी खानी है तो बर्फ़ी तो वैसे टेस्टी बन जाती है। ये सिर्फ ड्राई फ्रूट जो ऊपर डालते हैं या बर्क लगाते हैं ये एक सजावट के लिए होता है। बर्फ़ी तो हमारी पहले से बन चुकी है। तो इस तरह हम बर्फ़ी को जमने के लिए रख देते हैं। कम से कम दो घंटा के बाद ये जम जाती है। अब यहाँ ले आए, दो घंटा के बाद हम कट करेंगे। ये बर्फ़ी दो घंटे में आसानी से जम जाती है। इसको ज़्यादा मुलायम नहीं रखना होता है, टाइट होती है बर्फ़ी तो ये जल्दी जम जाती है। किसको ज़्यादा मुलायम रख लोगे तब लचक पड़ती रहती है, मुलायम रह जाती है, इसलिए इसको ज़्यादा सख्त ही इसको प्लेन करना पड़ता है।
तब ये बर्फ़ी की पीस जो है बहुत सेफ साइज में निकल आती है, मतलब सफाई से कट जाती है जब ये थोड़ी टाइट रहती है। अगर इसको मुलायम करोगे तो साबूदाना में लचक रहता है, मुलायम रह जाएगी। तो इसको थोड़ा सा सख्त ही प्लेन करना पड़ता है। जब ये पूरी सख्त ही रहे तभी प्लेन कर देते हैं और दो घंटे में आसानी से जम जाती है। और इसके पीसेस देखिए ये इस तरह आसानी से निकल आते हैं और अंदर से ये पूरी सॉफ्ट बन जाती है। ये देखिए पूरी आसानी से टूट जाती है और पूरी सॉफ्ट भी होती है। तो इस तरह की बर्फ़ी आप आसानी से बना सकते हो। और हाँ और हाँ इसको उपवास और व्रत में भी खाया जाता है। ज़्यादातर बर्फ़ी ये उपवास किया जाता है, व्रत रखा जाता है, तभी ये खाया जाता है। वैसे तो वो लोग बहुत कम बनाते हैं, लेकिन व्रत में ज़्यादा ये बनाए जाते हैं। तो इस तरह की टेस्टी बर्फ़ी साबूदाना की चाशनी वाली आप आसानी से बना सकते हो। और हाँ दोस्तों, हमारे चैनल पे जाइए तो आपको हर एक तरह की मिठाई की वीडियो मिलेगी। आप आसानी से हमारी वीडियो देखकर सीख सकते हो। सेकंड रेसिपी में हम बनाएंगे अपने शॉप की खस्ता और टेस्टी समोसे और थर्ड रेसिपी पालक कोफ्ते की। तो दोस्तों Raj Halwai Recipe में आज बन रहा है आलू मटर के समोसे जो हम अपने शॉप पे बनाते हैं। और दूसरी रेसिपी हम बनाएंगे शादी ब्याह में हम पनीर वाले कोफ्ते कैसे सॉफ्ट बनाते हैं। तो ये दो रेसिपी आज हम बनाएंगे। तो पहला हम शुरू करते हैं कि समोसे कैसे बनाते हैं। ये देखिए यहाँ हम छोटी क्वांटिटी बनाएंगे। एक बड़ा सा बाउल लिया है, इसमें हमने दो कप मैदा ऐड किया है। ये वेट में तीन सौ ग्राम है और इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे लगभग सात और आठ ग्राम के बीच में। तो ये हम यहाँ आठ ग्राम तक हमने नमक ऐड किया है और थोड़ा सा हमने कर्स करके जवाइन ऐड कर दिया। अजवाइन से हमारे समोसे टेस्टी लगते हैं, तो इसमें जवाइन मैदे में ज़रूर ऐड किया जाता है। और इसको खस्ता बनाने के लिए हमने साठ एम एल घी ऐड किया है। घी को हल्का सा हमने गुनगुना सा कर लिया है, तब फिर हमने मैदे में ऐड किया है। इससे ये होता है मैदे में आसानी से ये मिक्स हो जाता है। समोसे को खस्ता बनाने के लिए हम एक किलो मैदे में 150 ग्राम मतलब डेढ़ सौ ग्राम हम मोयन डालते हैं। तो यहाँ हमने 60 ग्राम मोयन ऐड किया है क्योंकि मैदा हमारा 300 ग्राम है। और यहाँ हाफ कप हमने पानी ऐड किया है। इसी से हम मैदा अपना सख्त डो बना के तैयार करेंगे। पानी थोड़ा बहुत और लगेगा तो इसमें थोड़ा सा हम और लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह हमने थोड़ा सा पानी और ऐड किया है, मतलब आधा कप से थोड़ा सा इसमें ज़्यादा पानी लगता है और ये बिल्कुल टाइट डो बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए मैदा हमारा सख्त होना चाहिए तो हमारे समोसे पूरा खस्ता और टेस्टी भी बनते हैं। तो इसको हमने गूंद के तैयार किया है, कवर करके रख देंगे। अब 300 ग्राम मैदे का समोसा बनाने के लिए हमने 600 ग्राम आलू को बॉयल किया है और ये देखिए इस तरह छील के हमने छोटे-छोटे पीस में तोड़ दिया है। अब क्या करेंगे, तड़का लगाएंगे। ये घी वाली कढ़ाई हमारी है, तेल वाली, इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डाल के पहले जीरा ऐड कर देंगे।
जीरा जब चटकने लगता है तो इसमें हमने हरी मिर्च पाँच छः पीस कट किया है, बीच में हमारा लाल भी है। हरी मिर्च जब सूखने लगता है और लाल भी हो जाता है तो वही हमने मिर्च ऐड किया है। और ये देखिए, इस तरह हम अच्छी तरह भूनने के बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा लाल मिर्च पाउडर ऐड करके इस तरह ऑयल में ही भून लेते हैं। हल्दी मिर्च का कच्चापन ख़त्म हो जाता है, फिर हम आलू ऐड कर देते हैं और इस तरह हम ऑयल में मिक्स करते हैं। ये देखिए, इस तरह तड़के में हम अच्छी तरह मिक्स करते हैं। हम बहुत सिंपल तरीके से तड़का लगाएंगे। इसमें हमें लहसुन प्याज नहीं यूज़ करना है, लहसुन प्याज हम नहीं यूज़ करते हैं। तो यहाँ आपको लहसुन प्याज डालना तो आप प्याज लहसुन को छोटे छोटे साइज में कट के तड़का लगा सकते हो। उसके बाद हमने आलू मिक्स करने के बाद हमने हरे मटर के दाने इसमें ऐड कर दिया, जो फ्रोजन मटर होता है वो ऐड किया। साथ में हमने गरम मसाला ऐड किया। गरम मसाला हमने घर में बनाया हुआ ऐड करते हैं। इसमें साबुत धनिया, जीरा, काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी, ये सब हम मिक्स करके और रोस्ट करके भून के बनाते हैं। उसके बाद इसमें हमने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया। अब बस हम बिल्कुल सिंपल तरीके से तड़का लगाते हैं। जिसको प्याज लहसुन खाना है वो ऐड करके आप बना भी सकते हो। तो ये देखिए, इस तरह हमने तड़का लगा के तैयार कर दिया। अब इसमें ढेर सारा हरी धनिया भी डाल सकते हैं, इससे हमारा हरी धनिया से समोसे का टेस्ट बिल्कुल बेहतर आता है। तो इस तरह हम तड़का लगा दिए। अब इसमें ढेर सारा हरी धनिया आप जितना डाल सकते हो उतना आप डाल सकते हो। हरी धनिया से आलू का टेस्ट बिल्कुल बेस्ट बनता है। तो इस तरह हमने तड़का लगा के तैयार कर दिया। ये देखिए, अब ये हमारा स्टफिंग बन के तैयार है। अब यहाँ एक प्लेट में निकाल देते हैं और ठंडा होने देते हैं। ये देखिए, ये हमारा तड़का लग के तैयार है। स्टफिंग हमारा पूरा समोसे का तैयार है। अब इसमें हम थोड़ा सा पनीर भी कट के डाल देते हैं, जिससे समोसा हमारा और भी टेस्टी बन जाता है। तो इस तरह हमने थोड़ा सा इसमें पनीर, ज़्यादा नहीं, इसमें हमने 50 ग्राम पनीर कट के ऐड किया है, क्योंकि समोसे हम सिर्फ 10 रुपया में बेचते हैं, ज़्यादा महंगा भी बेचते नहीं हैं। तो इस तरह के समोसे हम आज आपको छोटी क्वांटिटी में दिखा रहे हैं। हम तो अपने शॉप पे बड़ी क्वांटिटी में बनाते हैं, लेकिन हम आज आपको छोटी क्वांटिटी में दिखा रहे हैं। छोटी क्वांटिटी में सब कोई सीख लेता है और माताएं बहनें भी अपने घर में आसानी से बना लेती हैं। अब यहाँ जो मैदा हमने कवर करके रख दिया था, इसको हम फट्टे पे हमने रोल सा बना के इस तरह पेड़ियाँ बनाते जाएंगे। ये देखिए, इस तरह समोसे की पेड़ियाँ बना के और इसको अच्छी तरह बिल्कुल सेप पेड़ियाँ बना लेते हैं। ये देखिए, इस तरह हम बनाते पेड़ियाँ तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमारी 6-7 पेड़ियाँ 8 पेड़ियाँ बन गई हैं। अब एक एक पेड़ियों की हम सीट को बेलेंगे। ये देखिए, इस तरह हम बेलने से इसको बिल्कुल पतले साइज में सीट बेल के तैयार करेंगे। ये देखिए, इस तरह हम बेलते चले गए। जब बिल्कुल पतला सा हो जाता है तो इसको हम अलग रखते जाते हैं। ये देखिए, अब ये समोसे की हमारी सीट तैयार होगी।
अब इसको तीन चार सीट इकट्ठा हम बेल लेते हैं, फिर हम बीच में कट मार देते हैं। एक सीट में हमारा दो समोसे बन के तैयार हो जाता है। तो इस तरह हम बेलते चले जाते हैं, हमारे सीट अच्छी तरह ये पतले साइज में बन जाते हैं। अब क्या करेंगे, इस तरह हम तीन चार सीटें बेल के फिर हम कट कर देते हैं। बीच से इसको कट करना होता है, तो यहाँ देखिए इस तरह हम बीच में कट मार देंगे। अब इस पेड़ियों के हमारे एक सीट के दो समोसे बनते हैं। अब यहाँ देखिए हाफ सीट हम लेके और इस तरह हथेली पे रख लेंगे, इसके ऊपर हम पानी लगाएंगे। पानी से हमारे सीट अच्छी तरह चिपक जाते हैं। ये चिपकने से ये होता है कि आलू हमारा बीच से निकलता नहीं है। और सीट को घुमाकर हम हाथों के बीच में रख लेते हैं और आलू का और मटर का स्टफिंग भर देते हैं और फिर साइडों से इस तरह दोबारा हम पानी लगा के इस तरह फोल्ड करके इस तरह समोसे चिपका देते हैं। ये देखिए अब ये समोसा हमारा बिल्कुल चिपक के तैयार है। ये देखिए अब ये नहीं खोलेगा, इसको दबाव दे देते हैं, बिल्कुल हम फ्लैट कर देते हैं हाथों से, जिससे अच्छी तरह ये चिपक जाए। अगर ये समोसा खुल जाता है तो इसमें तेल भर जाता है, समोसे टेस्टी नहीं लगते। बस यहाँ ध्यान रहे, इस तरह हम सीट को पानी लगाते हैं और इस तरह उलट के हम हाथों के बीच में रख के आलू मटर को स्टफिंग कर देते हैं। और यह देखिए अब इस तरह सीट को हम दोबारा पानी ऊपर से लगा लेते हैं जिससे ये चिपक जाए और पीछे से इसको हम फोल्ड करके फिर चिपकाते हैं, जिससे अच्छी तरह समोसे का शेप बन जाता है और अच्छी तरह चिपक भी जाता है। अब इस तरह चिपका के हम दूसरा समोसा भी बना दिए। अब ये ही ध्यान रखना होता है कि समोसे अच्छी तरह चिपक जाएं। अगर ये नहीं सही से चिपकता, तेल में खुल जाता है, इसमें तेल भर जाता है, आलू निकल जाता है तेल में, तो यही सब हमें ध्यान रखना पड़ता है। तो ये देखिए हमने सारे समोसे बन के तैयार कर दिए। अब आयल हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। आयल जब थोड़ा सा मीडियम सा गर्म हो जाता है तो इसमें हम समोसे डालते जाते हैं और इसको फ्राई करते जाते हैं। तो ये देखिए इस तरह हम एक बैच में हम छः सात समोसे डालेंगे। कढ़ाई हमने छोटी सी रखी है, तो इस तरह हम छोटी कढ़ाई में ही फ्राई करेंगे, क्योंकि समोसे हमने छोटी क्वांटिटी में बनाए हैं। तो इस तरह हम रसोई वाले छोटी कढ़ाई में फ्राई करेंगे। ये हमारा गैस चूल्हा भी छोटे क्वांटिटी वाला है, तो इस तरह हम जब रसोई में बनाते हैं तो छोटी कढ़ाई भी होनी चाहिए और छोटे हमारे गैस चूल्हे भी होने चाहिए। जो घर में गैस चूल्हा होता है, रोटी बनाने वाला, सब्जी बनाने वाला, उस पर ही हम बना रहे हैं कि हर चीज़ हम छोटी क्वांटिटी में दिखा रहे हैं। तो इस तरह ये देखिए समोसे को हम पहले मीडियम सेक पे डालते हैं और इसको बिल्कुल मीडियम सेक पे हम धीरे-धीरे देर तक फ्राई करते हैं। जब अच्छी तरह ये धीरे-धीरे ब्राउन होता है, कम से कम पंद्रह बीस मिनट लग जाता है, तब ये समोसे फ्राई होते हैं। और यहाँ ध्यान रहे कि जो हम समोसे फ्राई करते हैं तो इसका सेक हमें बहुत कम चाहिए, बिल्कुल मीडियम सा सेक होना चाहिए, तब हमारे समोसे बहुत अच्छी तरह फ्राई हो जाते हैं, अंदर से पूरी हमारे लेयर पक जाती है और बहुत टेस्टी समोसे बन के तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह हमने दो बैचेस में फ्राई करके तैयार कर दिया। अब ये देखिए समोसे हमारे अंदर से पूरे फ्राई हुए हैं, बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट हैं।
समोसे का फ्राई करने का मतलब है कि जो हमारे सीट के लेयर होते हैं अच्छी तरह लाल हो जाने चाहिए अंदर तक, तब हमारे समोसे पक्के तैयार होते हैं। तो ये देखिए आलू मटर और थोड़ा सा इसमें पनीर ऐड किया है। तो इस तरह हमारे समोसे बिल्कुल टेस्टी तैयार है। इसको आप हरी चटनी पुदीने वाली या आप लाल चटनी इमली वाली के साथ आइए। तो इस तरह समोसे हमारे टेस्टी बनके तैयार हैं। अब हम आगे बनाएंगे ब्याह शादी वाले पनीर के कोफ्ते। आप सॉफ्ट कैसे बना सकते हैं देखिए। तो यहाँ इसके लिए हमने पनीर लिया है जो 300 ग्राम पनीर है। 300 ग्राम पनीर का हम बनाएंगे कोफ्ते। तो ये हम पनीर को पहले कद्दूकस करेंगे। ये देखिए हमारा छोटा सा कद्दूकस है और ये हलवाई वाला कद्दूकस है। इस तरह हम छोटे साइज़ के बड़े साइज़ के कद्दूकस 5-7 हमारे पास हमेशा रहता है। इस कद्दूकस से हम आलू भी कद्दूकस करते हैं, पनीर भी कद्दूकस करते हैं और खोया भी कद्दूकस करने की ज़रूरत पड़ती है। तो इस तरह हम पहले पनीर को कद्दूकस कर देंगे। इसके हम बनाएंगे सॉफ्ट ब्याह शादी वाले कोफ्ते। तो उसके लिए यहाँ देखिए 3 पीस हमने ब्रेड के स्लाइस लिया है। इसको हम पानी में भिगो लेते हैं और इसको अच्छी तरह हम पानी निचोड़ लेते हैं और निचोड़ के इस पनीर में डाल दिए। साथ में हम थोड़ा सा इसमें जीरा हाफ चम्मच ऐड करेंगे और इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे। तो ये हमारा धनिया पाउडर है, थोड़ा सा धनिया पाउडर किचन किंग भी ऐड कर सकते हो। और थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड किया, थोड़ा हरी मिर्च पाउडर ऐड किया। नमक इसमें हम थोड़ा ऐड करेंगे, नमक हमें ग्रेवी में ज़्यादा ना हो जाए इसलिए नमक बहुत हल्का सा इसमें ऐड किया जाता है। और ये सारा कुछ हम मिक्स कर देंगे और पनीर को अच्छी तरह हम मैश कर देते हैं जिससे इसमें लेस सा थोड़ा सा आ जाए। तो इस तरह हमने अच्छी तरह इसको मैश करके और ये देखिए तैयार कर दिया। अब इसमें सबसे पहले एक चम्मच हम बेसन ऐड करेंगे चने का। ये चने का बेसन है जो बिल्कुल प्योर बेसन होता है वो लिया है। और 3 चम्मच इसमें हम अरारोट ऐड करेंगे। कोफ्ते को हम बाइंडिंग के लिए लगाते हैं अरारोट। तो ये हमने 3 चम्मच मतलब हमने 50 ग्राम तक अरारोट लगाया। और ये देखिए इस तरह चम्मच के बैक साइड रख के हमने थोड़ा सा बेकिंग पाउडर लगाया। बेकिंग पाउडर से हमारे कोफ्ते अच्छी तरह फूलते हैं। तो ये बहुत कम ऐड करना होता है, ज़्यादा नहीं। ये 1/4 टीस्पून का हाफ टी स्पून हमने ऐड किया है और अच्छी तरह इसको हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए जब अच्छी तरह मिक्स हो जाए तो ये देख लीजिए कि अगर ये डो टाइट हो जाता है तो थोड़ा आप पानी का छिट्टा लगाकर इसको मुलायम भी कर सकते हैं। वैसे तो कोई जल्दी टाइट नहीं होता है क्योंकि हमने ब्रेड भी भिगो के ऐड किया है, इससे ये मुलायम हो जाता है। तो इस तरह ये देखिए हमने मैश करके ये अपना डो तैयार कर दिया। ये मुलायम सा डो हमने बना लिया जिसे साफ़ सुथरी गोलियाँ बन जाए, क्रैकिंग ना रहे, इसलिए इसको मुलायम सा बनाया जाता है। और जो हमने इसमें ब्रेड ऐड किया है, ब्रेड से ये होता है कि अच्छी तरह ये जालियाँ पड़ती है, ब्रेड पूरा स्पंज होता है, इससे ये जालियाँ अच्छी तरह पड़ती है और कोफ्ते हमारे पूरे सॉफ्ट बनते हैं। तो इस तरह हमने मैश करके और हमने पेड़ियाँ छोटी-छोटी तोड़ ली। अब इस तरह हम कोफ्ते गोल कर लें या लंबे साइज़ का बना लें या थोड़े साइज़ हम नुकीले साइज़ का भी बना सकते हैं। तो इस तरह हम कई आकार का भी कोफ्ते का साइज़ दे सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह हमने गोल और लंबे बना दिया। तो हम दो तीन साइज़ का एक कोफ्ते बना लेंगे और यहाँ तक कि कोफ्ते के बीच में हम काजू और सोगी भी स्टफिंग करके बना सकते हैं और हमारे कोफ्ते बहुत टेस्टी बनते हैं। तो इस तीन साइज़ को हमने बना दिया। अब ये देखिए चौथा हमारा, इस तरह हम गोल कर लेंगे और बीच में फिंगर से इस तरह डीप कर देंगे। ये देखिए इस तरह ये जब डीप हो जाता है, गहरा हो जाता है, तो इसमें हम काजू और सौगी बार डाल देते हैं। इससे हमारे कोफ्ते और ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इस तरह हम स्टफिंग करके भी कोफ्ते बना सकते हैं। स्टफिंग में हम आम पापड़ भी डाल सकते हैं, सौगी, काजू, बादाम, जो भी आपके पास हो, इसमें स्टफिंग करके आप कोफ्ते बना सकते हो। तो इस तरह ब्याह शादी वाले कोफ्ते हमारे टेस्टी बनते हैं और पूरे सॉफ्ट बनते हैं। तो इस तरह हम कोफ्ते बनाए जाएंगे। हमने सिर्फ दो पीस स्टफिंग करके दिखाया है आपको, हम स्टफिंग नहीं किए हैं सारे कोफ्ते को, हमने बगैर स्टफिंग के बनाया है। सिर्फ हमने दो पीस आपको बताया है कि आप स्टफिंग करके भी ड्राई फ्रूट बना सकते हैं। अब यहाँ देखिए ऑयल मीडियम सेक पे हमने गरम कर लिया है। अब इसमें हम कोफ्ते को फ्राई करेंगे। कोफ्ता पूरा सॉफ्ट होना चाहिए। इस तरह हमने इसमें मसाले ऐड किए हैं, मतलब हमने हल्का सा इसमें बेकिंग पाउडर लगाया है जिससे अच्छी तरह ये फूल जाते हैं। और बाइंडिंग के लिए हमने अरारोट और इसमें बेसन ऐड किया है जिससे ये कोफ्ते फूल के और पूरी तरह शेप में ये बन जाते हैं। ये देखिए, आप इसको ये समझिए कि हमारा ये Gulab jamun है। Gulab jamun जब हम बनाते हैं तो इसी तरह बनाते हैं। तो इस तरह Gulab jamun और कोफ्ते में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है, बस कोफ्ते पूरी तरह सॉफ्ट होने चाहिए। अच्छी तरह ये मीडियम सेक पे हम डालते हैं और ये फूल फूल के ऊपर आ जाता है। और इस तरह इसको हम देर तक फ्राई करते हैं मीडियम सेक पे, जिसको धीरे धीरे ब्राउन करते हैं। कम से कम इसको पंद्रह बीस मिनट तक हमें कम सेक पे ब्राउन किया जाता है, जिससे अंदर की जालियां इसकी पक जाए। जब हम ग्रेवी में डालें, चाहे हम मलाई कोफ्ते बनाते हों या हम palak कोफ्ते बनाते हों, जब ग्रेवी में डालें तो अच्छी तरह इसमें ग्रेवी भर जाए। इस तरह सॉफ्ट कोफ्ते हम बना के तैयार कर लेंगे। तो ये फ्राई करके हमने अभी सफ़ेद रंग के ही निकाल लिए हैं, थोड़ा हमने कच्चा ही निकाल लिया है। जब हम सब्जी में डालने होंगे तो इसको हम दोबारा फ्राई करके लाल करके फिर हम डालेंगे। तो ये देखिए इस तरह हमारे सॉफ्ट कोफ्ते बनके तैयार है। आप इसका मलाई कोफ्ता भी बना सकते हो, पालक कोफ्ता भी बना सकते हो। तो इसके लिए हम आज बनाएंगे पालक कोफ्ता। यहाँ हमने 500 ग्राम पालक को ले लिया है। जो हमारे पालक के पत्ते ख़राब हैं इसको हम साफ़ करके उन पत्तों को हटा देते हैं और इसको धो के हम बॉयल कर लेते हैं। अब यहाँ देखिए हमने थोड़ा सा मगज और थोड़ा सा इसमें काजू चार फाड़ हम भिगो देते हैं। इसके हम पेस्ट बना लेंगे और ग्रेवी में डालेंगे। तो यहाँ हमने सिर्फ 50 ग्राम दोनों मिला के लिया है और इसको हम भिगो के रख देते हैं। अब यहाँ देखिए पालक को अच्छी तरह हमने धो के जो पत्ते ख़राब थे इसको हमने निकाल के और कढ़ाई में उबलने के लिए रख दिया। ज़्यादा देर नहीं उबालना, थोड़ा देर हमने उबाल के और इसको निकाल दिया है और उसको हम मिक्सी कर देंगे। अब यहाँ देखिए जो हमने कोफ्ते फ्राई किए थे कच्चा था, अब उसको हम पका लेते हैं क्योंकि अब हम सब्ज़ी बना रहे हैं चार घंटे के बाद। तब हम चार घंटे के बाद सब्ज़ी बनाते हैं तब हम कोफ्ते को पहले अच्छी तरह पका लेते हैं और पकाने के बाद हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। उसके बाद हम आगे आपको दिखाएंगे कि ये कोफ्ता कितना सॉफ्ट बन के तैयार है। अब यहाँ गैस चूल्हा हमने मीडियम से चला के इसमें हमने सरसों का ऑयल ऐड किया है। जब ऑयल गर्म हो जाता है तो इसमें हम जीरा डाल देते हैं, थोड़ा सा हाफ चम्मच जीरा डाल देते हैं। जीरा चटकने लगता है तो इसमें हमने मिक्सी किया हुआ प्याज ऐड किया। प्याज हमारा सिर्फ एक पीस है, लेकिन ये 100 ग्राम का पीस था, इसको हमने कच्चा ही मिक्सी कर लिया है और इस तरह तेल में अच्छी तरह भूनते रहेंगे। जब प्याज हमारा ब्राउन होने लगता है तो इसमें हम और भी मसाले ऐड करते हैं। पहले हम इसमें नमक ऐड कर देते हैं जिससे प्याज हमारा अच्छी तरह भून जाता है। मतलब हमारा जो प्याज है उसका पानी सारा निकल जाता है और प्याज हमारा भून जाता है। यहाँ कुछ खड़े मसाले, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और दो लौंग और थोड़ा सा तेज पत्थर ऐड करके इस मसाले में भूनते हैं। यहाँ हमने तीन पीस लाल मिर्च ऐड कर दिया है। ये हरी मिर्च का लाल मिर्च है, यहाँ सूखा मिर्च लाल आपके पास है तो वो भी ऐड कर सकते हो। और इसको इस तरह हम अच्छी तरह प्याज के साथ ही भून लेते हैं। थोड़ा सा इसमें हमने लहसुन का पेस्ट ऐड किया है, थोड़ा सा अदरक का पेस्ट ऐड किया है और यहाँ थोड़ा सा हरी मिर्च का पेस्ट ऐड किया है। इसी तरह हम अच्छी तरह इसको भून लेंगे। ये देखिए प्याज भी ब्राउन हो गया है। अब इस तरह लहसुन, मिर्चा और अदरक भी हमने इस तरह भून लिया है। साथ में हमने एक चम्मच काश्मीरी मिर्च ऐड किया है और हाफ चम्मच इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। हल्दी हमने बहुत कम ऐड किया है, पालक की सब्ज़ी में हल्दी बहुत कम ऐड किया जाता है। तो इस तरह हम मसालों को अच्छी तरह भून लेंगे। ये देखिए काश्मीरी मिर्च से थोड़ा सा कलर बन जाता है तो सब्ज़ी हमें देखने में अच्छा दिखाई देता है। तो इस तरह हमने काश्मीरी मिर्च ऐड किया है। जब अच्छी तरह मसाला भून जाता है तो इसमें हमने दो टमाटर का पेस्ट बना के ऐड कर दिया। टमाटर हमारे छोटे साइज़ के थे, दो टमाटर को अच्छी तरह मिक्सी करके इसमें ऐड कर दिया।
और ये देखिए, इस तरह जब भून जाता है अच्छी तरह मसाला हमारा, तो इसमें हम थोड़ा सा हम हींग भी ऐड करेंगे। हींग हमारा थोड़ा भुना हुआ रखा है तो इसमें हमने थोड़ा सा भुना हुआ हींग ऐड करके मिक्स कर दिया। और इसमें हम थोड़ा टमाटर कचब ऐड करें। यहाँ वन फोर कप हमने टमाटर कचब, मतलब चार चम्मच तक हमने छोटे चम्मच से चार चम्मच इसमें टमाटर कचब ऐड किया। और ये देखिए, इस तरह हम थोड़ी देर इसको भूनने के बाद इसमें हम थोड़ा धनिया पाउडर और थोड़ा इसमें हम गरम मसाला पाउडर ऐड करके और मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह पहले धनिया पाउडर ऐड किया, अब ये गरम मसाला पाउडर हमने ऐड किया। इसमें लौंग, इलायची, दालचीनी पहले से भी ऐड किया होता है। अब कुछ देर ग्रेवी को अच्छी तरह भून जाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे अपने पालक। पालक का हमने मिक्सी करके पेस्ट बना लिया और इसको हम ऐड कर देंगे। अच्छी तरह मिक्सी का जग धो के इसमें ऐड कर देंगे और इस तरह हम ग्रेवी में मिक्स कर देंगे और इसको हम पकने देते हैं। ये देखिए, इस तरह हम ग्रेवी में इसको देर तक पकने देंगे। पालक हमारा पहले से बॉयल किया हुआ है, पका तो थोड़ा बहुत होता है और इस तरह ग्रेवी में इसको देर तक पकाना होता है। जब पकते पकते ऑयल छोड़ देता है तब ये हमारा पालक भून के तैयार होता है। अब यहाँ साथ ही हमने मगज काजू भिगोया था, इसको भी मिक्सी करके इसमें पेस्ट बना के डाल दिया। अब इसको हम पकने देते हैं, थोड़ी देर तक इसको अच्छी तरह पकने देते हैं, जिससे हमारी पालक भी अच्छी तरह भून जाए और ग्रेवी भी अच्छी तरह भून जाए। तो इस तरह इसको हम काफ़ी देर तक लो मीडियम सेक पे पकने देते हैं और साथ में हम थोड़ा सा इसमें दूध ऐड करेंगे। यहाँ हमने ढाई सौ एम एल इसमें दूध ऐड किया है। यहाँ आप दूध की जगह पे खोया भी ऐड कर सकते हो, पचास साठ ग्राम खोया ऐड करके पालक कोफ्ता बना सकते हो। इसमें हमने चम्मच में कम से कम दस पंद्रह दाने हमने शुगर के ऐड किए, मतलब चीनी के ऐड किया है। इससे सब्जी का टेस्ट खुल के आता है, ज़्यादा नहीं, इसमें बस दस पंद्रह दाने हमने शुगर के डाले हैं, मतलब चीनी के डाले हैं। और इसको हमने कवर कर दिया है, तब तक ये बहुत देर तक पकता रहता है, ग्रेवी हमारी पक जाए। और ये देखिए, ये कोफ्ते हमारे बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट बन के हैं। ये अंदर जब ग्रेवी भर जाती है तो कोफ्ते हमारे पूरे टेस्टी बन के तैयार होते हैं। तो इस तरह पालक कोफ्ता हो या इस कोफ्ते को आप मलाई कोफ्ता में भी डाल सकते हो कि कोफ्ते पनीर के हैं, खोया पनीर के भी बनते हैं और सिर्फ खोया के भी बनते हैं और पनीर में आलू भी मिक्स करके कोफ्ते बनाए जाते हैं। जैसा आपको पसंद हो वैसा आप बना सकते हो। तो यहाँ हमने सिर्फ पनीर के कोफ्ते बनाए हैं कि पनीर के कोफ्ते ब्याह शादियों में कैसे बनाए जाते हैं, इस तरह हमने बनाया है। अब यह देखिए, हमारी ग्रेवी अच्छी तरह भून के तैयार है, पालक भी भून के तैयार है। जब ये आयल ऊपर छोड़ देता है तो पता लग जाता है कि हमारा ग्रेवी और हमारा पालक भी अच्छी तरह भून के तैयार है। अब क्या करेंगे, ये कोफ्ते डाल देते हैं। अभी हमारा पालक कोफ्ता बन के टेस्टी तैयार है। इस तरह आसानी से आप अपने घर में ब्याह शादियों वाला मलाई कोफ्ता या पालक कोफ्ता आसानी से बना सकते हो। ये कोफ्ते हमारे एक ही होते हैं। इस तरह आप कोफ्ते बना के मलाई कोफ्ता भी बना सकते हो, पालक कोफ्ता भी बना सकते हो। तो यहाँ हमने पालक कोफ्ता बनाया है और ये बहुत टेस्टी पालक कोफ्ता बनके तैयार है। इस तरह आप Halwai style में पालक कोफ्ते की सब्ज़ी घर में बना सकते हो या इस तरह होटल स्टाइल में भी इसी तरह बनाया जाता है। बस उनके कोफ्ते सॉफ्ट नहीं बनते हैं और कोफ्ते हलवाई ही टेस्टी बना पाते हैं। ये कोफ्ते पूरे सॉफ्ट हो जाते हैं तो इसमें जो ग्रेवी हमारी है पालक की अच्छी तरह अब्जॉर्ब कर लेती है और ये अंदर से पूरे सॉफ्ट बन जाते हैं। तो इस तरह हमारा पालक कोफ्ता बनके तैयार है, इस समय रेडी है। इसको सजावट के लिए इसके ऊपर आप क्रीम भी डाल सकते हो या आप पनीर कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। तो ये देखिए, इसको हम चेक करते हैं, अच्छी तरह भून के तैयार है। इसको हम चेक करने के बाद फिर हम आपको बताते हैं कि हमारा पालक कोफ्ता कैसा बना है। तो ये देखिए, इस तरह हम रोटी से चेक करते हैं, हमारा पालक कोफ्ता पूरी टेस्टी बन के तैयार है। इसमें हम थोड़ा सा पनीर कद्दूकस करके ऐड कर दिया, यहाँ तक कि आप क्रीम भी डाल सकते हो। तो इस तरह आप पालक कोफ्ता ब्याह शादियों वाला टेस्टी बना सकते हो। और रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल पे जाइए। अब फोर्थ रेसिपी में हम बनाएंगे मीठी पकौड़ी, जो भाजी में दिया जाता है। मीठी पकौड़ी बहुत टेस्टी बेसन वाली पकौड़ी बनके तैयार होती है। तो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे मीठी पकौड़ी। इस तरह की मीठी पकौड़ी बेसन वाली हम अपने शॉप पे बनाते हैं और ये बहुत टेस्टी बनती है। तो हम बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमने एक कढ़ाई में एक के जी बारीक बेसन चने का ऐड किया है। अब ये मीठी पकौड़ी को अंदर से पूरे सॉफ्ट और खस्ता बनाने के लिए इसमें हम ऑयल डालते हैं या आप घी भी डाल सकते हो। तो यहाँ हमने 200 ग्राम ऑयल ऐड किया है और इसमें हाफ लीटर हम पानी ऐड करेंगे। इतने ही पानी से हमारा बेसन पूरा सख्त गुन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, इस तरह हम हाथों से सख्त बेसन गूनेंगे। ये मुलायम ज़्यादा नहीं, थोड़ा सख्त रखेंगे, तब हमारी मीठी पकौड़ी पूरी टेस्टी बनती है। ज़्यादा मुलायम हो जाने से बेसन गिल्ला हो जाता है, पकौड़ी जुड़ने लगती है। तो यहाँ ध्यान रखिए कि बेसन सख्त गून के तैयार करेंगे। ये देखिए, इस तरह हम सख्त गून के तैयार कर दिए हैं। उसके बाद इसको हम दो मिनट पड़ा रहने देते हैं। अब ये देखिए, ये हमारी भुजिया वाली मशीन है जिससे हम सेव बनाते हैं और मीठी पकौड़ी इसी से बन जाती है। ये जालियाँ होती हैं अलग-अलग, जो जाली आप लगाओगे उसी से ये बन जाती है। जो बारीक जाली होती है उससे सेव निकालते हैं और इससे मोटी, ज़्यादा मोटी जो होती है इससे हम सब्जी वाले बेसन वाले पकौड़े निकालते हैं। और ये जाली हमारी मीडियम से होती है, इससे हम मीठी पकौड़ी बनाते हैं। तो ये जाली हम लगा देते हैं, हम मीठी पकौड़ी बनाएंगे। ये मशीन में हम दो किलो बेसन भी डाल देते हैं, एक ही बार में निकल जाता है। तो ये बेसन हमारा एक के जी है, इससे हमारी हाफ मशीन भरी जाएगी। ये देखिए, इस तरह ये आधी हमारी मशीन भर गई। इसको हम इस तरह ये देखिए चूड़ी से इसको कसना होता है, ऊपर से इस तरह हम घुमाते जाते हैं और ये अच्छी तरह कस जाता है। जब हमें पकौड़ी बनानी होती है तो तेल में इसी तरह घुमा के और हमारी पकौड़ी जाली से निकलती जाती है। तो ये देखिए, हम ऊपर से घुमाते रहते हैं और इस तरह जब आयल हमारा पूरा गर्म हो जाता है, हम ज़्यादातर डालडा घी में बनाते हैं, बनास्पति घी में बनाते हैं, तो इस तरह बनास्पति घी में पकौड़ी हमारी पूरी टेस्टी बनती है। और इस तरह जब ये गर्म हो जाता है तो हम अपने मशीन से इसको बनाते हैं। ये देखिए, ऊपर से कसते जाते हैं, नीचे जाली से ऐसी लंबी साइज़ की पकौड़ी निकलती जाती है। अब ये पकौड़ी फूल फूल के मोटी सी हो जाती है, ये देखिए, और अंदर से ये पूरी सॉफ्ट होती है। और यहाँ गैस का फ्लेम हम बिल्कुल मीडियम से चलने देते हैं, बहुत हाई भी नहीं चलाना होता है, मीडियम सेक पे इसको पकाना होता है। जब अच्छी तरह हमारी पकौड़ी पक जाती है तब इसमें चाशनी अब्जॉर्ब करती है। तो इसको पकाना पूरी ज़रूरी होता है, ये बेसन वाली पकौड़ी अच्छी तरह पक जाए तब ये पूरी टेस्टी बनती है। तो इस तरह हम पहले मीडियम सेक पे बेसन की पकौड़ी को अच्छी तरह पका लेते हैं। जब ये पूरी पक जाती है तब इसको हम निकाल लेते हैं। तो इस तरह पकाना सबसे ज़रूरी होता है। ये लंबे लंबे साइज़ की होती है, इस तरह हम पोनी से इसको कट मार देते हैं। ये देखिए, यहाँ भी कट मार सकते हो, अगर यहाँ नहीं मारना तो आप निकाल के भी इसको तोड़ सकते हो। जैसे हमने निकाल दिया, फिर बाद में ये टूट भी जाता है। तो इस तरह हम घी में ही तोड़ देते हैं, कट कर देते हैं कि ये अच्छी तरह पक जाए। ये देखिए, थोड़ी थोड़ी लंबी साइज़ की रहती है। अब इसको अच्छी तरह पकाने के बाद फिर हम इसको छाननी में निकाल देते हैं। ये देखिए, अच्छी तरह जब ये टूटने लगती है हाथों से तो बस अच्छी तरह पकौड़ी हमारी पक गई। अब इसको हम निकाल देते हैं। बहुत ज़्यादा इसको लाल नहीं करना होता है, बस ये पक जाए, बस इसको हम निकाल देते हैं। तो इस तरह पकौड़ी को हम एक छाननी में निकाल देते हैं, जिससे फालतू आयल घी निचुड़ जाता है। फिर हम इसको चाशनी लगाते हैं। तो ये देखिए, इसमें हमारी छाननी रखी है, इसमें हम रखते जाते हैं। जो फालतू आयल और घी होता है ये बाद में निचुड़ जाता है और निचुड़ने के बाद इसको हम एक कढ़ाई में डालेंगे, फिर चाशनी लगाएंगे। तो इस तरह पकौड़ी को हमने निकाल दिया, आयल निचुड़ जाता है तो इसको इस कढ़ाई में डाल देते हैं। अब इसमें हम चाशनी डालेंगे बना के, तो हम दूसरी कढ़ाई में चाशनी बनाएंगे। यहाँ हमने मीडियम फ्लेम पे गैस ऑन किया है, एक कढ़ाई रखा है और इस कढ़ाई में हमने हाफ लीटर पानी ऐड किया है और इसमें हम एक किलो ढाई सौ ग्राम शुगर ऐड करेंगे। मतलब इसमें हम सवा किलो शुगर ऐड करेंगे। तो ये हमारे शुगर एक के जी है। उसके बाद इसमें हम ढाई सौ ग्राम शुगर और ऐड करेंगे। हम एक किलो बेसन की पकौड़ी में सवा किलो शुगर ऐड करके चाशनी लगाते हैं। तो ये देखिए, इसकी चाशनी बना लेते हैं। ये थोड़ी देर हमारे गर्म होती है उसके बाद ये चाशनी हमारी उबल जाती है। ये देखिए, ये शुगर हमारा मेल्ट हो गया और इस चाशनी को उबाला आ गया। अब इसको थोड़ी देर हम पकने देते हैं। ये देखिए, जब अच्छी तरह ये पक जाता है तब हमारी चाशनी कंप्लीट हो जाती है। बस इसको पतली तार तक पकाना है। ये देखिए, इसको हम जब चेक करते हैं तो ये चिपचिपी सी पतली तार बनती है। बस इसकी पतली तार बननी चाहिए तो हमारी चाशनी पूरी तैयार हो जाती है। ज़्यादा तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, नहीं हमारी जो पकौड़ी है वो सूख जाती है। तो इस तरह पतली तार वाली चाशनी बनाकर इस तरह पकौड़ी में हमने ऐड कर दिया। ये देखिए, पकौड़ी के ऊपर गरम-गरम चाशनी डाल दिया। अब ये थोड़ी देर इस तरह हम मिक्स करते जाते हैं। ये देखिए, चाशनी को ऊपर इस पकौड़ी के डालते जाते हैं और जैसे जैसे ये ठंडी होती है वैसे वैसे जमती जाती है। पकौड़ी के ऊपर चाशनी जमते जमते कम से कम तीस मिनट लग जाते हैं। तो इस तरह हम तीस मिनट हिलाते रहते हैं और इस तरह चाशनी इसके ऊपर डालते रहते हैं। धीरे धीरे ये तीस मिनट के बाद जब ठंडी हो जाती है तो इसके ऊपर जम जाती है। तो ये प्रोसेस हमें तीस मिनट तक करना पड़ता है। जब पकौड़ी अच्छी तरह ठंडी हो जाती है तो इसके ऊपर चाशनी जम जाती है। ये देखिए, ये अच्छी तरह चाशनी जम गई। अब इसको अच्छी तरह फैला के हम ठंडी कर लेते हैं। उसके बाद इसको एक ट्रे में निकाल देते हैं, जिससे हमारे चाशनी अच्छी तरह ठंडी हो जाए और ये ऊपर चाशनी अच्छी तरह जम जाती है। तो ये देखिए, पकौड़ी हमने एक ट्रे में निकाल दिया। अब ये हमारी मीठी पकौड़ी बनके तैयार है। इसको मीठी पकौड़ी भी कहा जाता है और कहीं-कहीं तो इसको शेरनी भी कहा जाता है। ये बेसन की शेरनी मीठी वाली है। और ये देखिए, उसी कढ़ाई में हमने शक्करपारे भी बना के तैयार कर दिया। ये पिछला बैच हमारा शक्करपारे का था। तो ये हमने मीठी पकौड़ी और शक्करपारे दोनों बनाए हैं, लेकिन वीडियो हमने सिर्फ आपको मीठी पकौड़ी का दिया है। ये हमारे यहाँ भाजी चलती है, इसको हम भाजी कहते हैं। जो कोई हमारे यहाँ पाँच किलो का डब्बा या दो किलो का डब्बा इस तरह की भाजी पैक करा के ले जाता है। इसमें शेरनी, शक्करपारे, मट्ठी, बालूशाही, गुड़ वाले तोसे, ऐसे आइटम चार पांच तरह के पैकिंग किए जाते हैं। ये चीज़ें ब्याह में भाजी के रूप में दी जाती है। जिसके यहाँ ब्याह होता है वो अपने रिश्तेदारों को इस तरह डब्बा पैक करा के दो किलो का, पाँच किलो का ये आइटम देते हैं। तो ये हमारी मीठी पकौड़ी उसमें से एक है जो बहुत टेस्टी बनके तैयार है। इस तरह की मीठी पकौड़ी या शक्करपारे खस्ता वाले आप आसानी से हमारी वीडियो देखकर आप आसानी से ये रेसिपी बना सकते हो। तो अब हम बनाएंगे पांचवी रेसिपी, मतलब फाइव वाली रेसिपी। ये बनेगी हमारी besan aur maide ki tasty barfi. तो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे besan aur maide ki tasty barfi. इस बर्फ़ी को बनाने के लिए हम besan maida को मीडियम फ्लेम पर बहुत देर तक भूनते हैं। जब वो ब्राउन हो जाता है तब ये बर्फ़ी पूरी टेस्टी बनती है।
Raj Halwai Recipe में आप सभी का स्वागत।
तो हम शुरू करते हैं। यहाँ हमने एक पैन रखा है, मीडियम फ्लेम पे गैस ऑन किया है। इसमें हमने डेढ़ कप घी ऐड किया है। जब घी हल्का सा गर्म हो जाता है तो इसमें हम दो कप besan ऐड करेंगे। तो एक एक कप करके हम दो कप besan ऐड करेंगे। ये वज़न में साढ़े तीन सौ ग्राम besan है। अब इस besan को हम मीडियम सेक पे भूनेंगे। ये देखिए, गैस का फ्लेम लो मीडियम पे होगा और इसको देर तक भूनेंगे। ज़्यादा सेक करके नहीं भूनना, इसको बस मीडियम सेक पे देर तक हम भूनेंगे, जिससे अच्छी तरह ये हमारा besan भून जाए। तब हम इसमें थोड़ा सा मैदा भी ऐड करेंगे। तो पहले हम besan को अच्छी तरह मिक्स करते हैं और हम भूनते हैं थोड़ी देर तक, फिर बाद में थोड़ा सा हम मैदा भी ऐड करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह हम besan भूनते रहते हैं। ये प्योर चने का besan है, इससे बर्फ़ी हमारी बहुत टेस्टी बनती है और घी भी भरपूर मात्रा में होनी चाहिए। ये देखिए, घी की कमी से हमारे besan के बर्फ़ी टेस्टी नहीं बनते। तो इस तरह हमने घी भी पूरी अच्छी तरह इसमें ऐड किया है। जब besan हमारा घी में अच्छी तरह भून जाता है तब इसमें हम मैदा ऐड करते हैं। तो ये देखिए, अच्छी तरह गिल्ला भी हो गया है। अब यहाँ हम पौना कप मैदा ऐड करेंगे। अब यहाँ मैदा और besan सारा मिला के हमारा 500 ग्राम हो गया और इस तरह हम मैदा besan को अच्छी तरह घी में भून लेंगे। ये देखिए, घी की मात्रा इसमें कम नहीं होनी चाहिए। बहुत सी वीडियो हम लोग देखते हैं, उसमें लिखा होता है एक चम्मच घी से हम ये बर्फ़ी टेस्टी बना देंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक चम्मच घी से besan तो भूना नहीं जाता है, ऐसे कैसे टेस्टी बर्फ़ी बन जाएगा। ये हमेशा घी से ही भूना जाता है और पूरी भरपूर मात्रा में जब घी होता है तो अच्छी तरह besan भूना जाता है, तभी बर्फ़ी हमारी टेस्टी बनती है। ये कह दी कि हम एक चम्मच से भून कर रोस्ट करके और बर्फ़ी बना देंगे तो वो बर्फ़ी बिल्कुल टेस्टी नहीं बनती है। यहाँ आपको ध्यान रहे कि अगर 500 ग्राम मैदा besan आप भूनते हैं तो उसमें 400 ग्राम घी लग जाता है, तभी हमारी बर्फ़ी टेस्टी बनती है। ये देखिए, जब ये थोड़ा थोड़ा सा गिल्ला रहता है और अच्छी तरह ये फ्राई पान में भूनी जाती है, जिससे घी से अच्छी तरह भून जाती है। और इसमें मैदा ऐड करने से ये होता है कि हमारी बर्फ़ी पूरी सफाई में बनती है, ज़्यादा खस्ता नहीं बनता है कि दानेदार हो जाए, ये पूरी मुलायम सी बर्फ़ी और लचकदार बनती है। तो इसमें हमने पौना कप मैदा, मतलब हमने डेढ़ सौ ग्राम के नेड़े टेढ़े हमने मैदा भी ऐड किया है। अब इसको अच्छी तरह हमने ब्राउन करके दूसरे चूल्हे पे उतार के रख दिया है, जो चूल्हा हमारा बंद है। अब यहीं इसको पड़ा रहने देते हैं। अब हम बनाते हैं चाशनी। तो यहाँ हमने एक पैन रखा है, इस पैन में हम एक कप पानी ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें हम दो कप शुगर ऐड करेंगे।
दो कप मतलब हमारा 500 ग्राम शुगर है, एक कप में 250 ग्राम शुगर आता है तो ये 500 ग्राम है। और पानी हमारा 250 एम है, मतलब शुगर का आधा हमने पानी ऐड किया है। अब इसकी चाशनी बना लेते हैं। ये देखिए, गैस चूल्हा को हम मीडियम फ्लेम पे चला लेंगे और थोड़ी देर बाद गर्म होने के बाद ये उबाला आ जाता है और हमारी चाशनी बनके कंप्लीट हो जाती है। तो ये देखिए, इस तरह हम इसको हिलाते जाएंगे। थोड़ी देर बाद ये उबाला आ गया। अब चाशनी को हम थोड़ी देर पका लेते हैं। पकाने से ये थोड़ी पतली तार वाली चाशनी बन जाती है। मतलब इसको हमने दो तीन मिनट पकाया, उसके बाद में इसको हम चेक करते हैं। ये पतली तार पे जब हो जाती है तब उठा के हम बेसन मैदे में ऐड कर देते हैं जो हमने भून के रखा है। तो ये देखिए, ये पूरी पतली तार पे हो गई है। ज़्यादा तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, थोड़ी पतली तार की टूटती चाशनी चाहिए, तब हमारी चाशनी तैयार होती है। इसमें हम थोड़ा येलो कलर लगा देंगे, सिर्फ हमने येलो कलर ऐड किया है और साथ में इसमें हम इलायची पाउडर टेस्ट के लिए ऐड कर देंगे। तो इसको हम मिक्स कर देते हैं चाशनी में और चाशनी उठाकर हम उस भुने हुए मैदा बेसन में ऐड कर देते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल प्लेन मैदा हमारा बेसन अच्छी तरह भुना हुआ है। अब इसमें ऐड करके मिक्स करते जाते हैं और जैसे जैसे ये ठंडी होएगी वैसे वैसे ये हमारी बर्फ़ी जमने की अवस्था में आती जाएगी। तो इस तरह हम इसको अच्छी तरह मिक्स करते हैं। इस तरह आप घोंटा भी लगा सकते हैं, जितना देर आप घोटेंगे ये आपकी बर्फ़ी उतनी ही टेस्टी बनेगी। तो इस तरह हम इसको घोटते भी रहते हैं। ये देखिए, इस तरह आप ज़्यादा देर तक फेंटेंगे तो चीनी और जो बेसन घी सब अच्छी तरह मिक्स हो जाता है और ये टेस्टी बन जाता है। तो ये थोड़ी देर बाद ये जमने लगता है। ये देखिए, जब ये पूरा गाढ़ा सा हो जाता है, इकट्ठा होने लगता है, तब बस ये हल्का हल्का सा गर्म होता है। इसको हम उठा के एक ट्रे में हम प्लेन कर देते हैं। तो इस समय हमारी ये बर्फ़ी तैयार है। इसको अगर हम फिंगर में गोली बना के भी देखें तो ये गोली भी बन जाती है। तो ये देखिए, ये पैन छोड़ देती है, मतलब हमारी ये बर्फ़ी जमने की अवस्था में आ गई है। अब इसको हम प्लेन कर देते हैं। इसको अच्छी तरह प्लेन कर देते हैं। ये देखिए, थोड़ी हम पतली साइज़ की रखेंगे जिससे हम काजू कतली जैसा आकार कट के तैयार करेंगे। तो इसको हम अच्छी तरह प्लेन कर देते हैं, थोड़ा पतली साइज़ में रखेंगे। जितना हमारा काजू कतली होता है उसी तरह हम रखेंगे। इतना हम प्लेन करके बिल्कुल शेप पीस में तैयार करेंगे। तो यहाँ इसके ऊपर बर्क, पिस्ता, बादाम जो भी आपके पास है आप लगा सकते हो, इससे सजावट बन जाता है। बर्फ़ी तो हमारी पूरी तैयार है पहले से ही। अब ये सजावट के लिए बर्क, पिस्ता, बादाम, ड्राई फ्रूट जो भी है ऊपर लगाया जाता है, इससे हमारी सजावट बन जाती है और बर्फ़ी देखने में पूरी अच्छी दिखाई देती है। तो यहाँ हमने बर्क लगा के पिस्ता बादाम भी ऐड कर दिया।
अब इसको हम छोड़ देंगे जमने के लिए, ये कम से कम हम इसको छः घंटे तक, आठ घंटे तक छोड़ देते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए आ गया हमारा बर्फ़ी। ये आठ घंटा के बाद हम इसको कट कर देंगे। ये साइडों से हम सेप पीस कर देंगे, साइडों से हम कट मार देंगे और इसको हम पतले साइज में कटते जाएंगे। ये देखिए हमने काजू कतली के आकार का नुकीला साइज कटना है, तो दूसरी तरफ से ये देखिए तिरछा नाइफ से कट करते जाएंगे तो ये हमारी पीस काजू कतली के आकार की बन जाएगी। इसको बस हम कट करके फिर हम एक दूसरे ट्रे पे जोड़ देंगे और हमारी बर्फ़ी बिल्कुल रेडी तैयार हो जाएगी। हम आपको दिखाते हैं कि ये बर्फ़ी हमारी पूरी अंदर से सॉफ्ट और पूरी टेस्टी बर्फ़ी बन के तैयार है। ये देखिए बिल्कुल हमने काजू कतली के आकार का कट किया है और उतनी पतली हमने रखा भी है। अब ये बर्फ़ी इतनी सॉफ्ट है, ये देखिए पूरी मुलायम सी और पूरी सॉफ्ट है। तो इस तरह की टेस्टी बर्फ़ी आप besan aur maida से बना सकते हो। मैदे से ये होता है कि थोड़ी हमारी बाइंडिंग बनती है, इससे बर्फ़ी थोड़ी लचकदार बनती है और भूनने से पूरी टेस्टी बन जाती है। बस आपको ध्यान रहे कि हमारी जो मैदा besan है उसको अच्छी तरह भूनना होता है। जब अच्छी तरह ब्राउन हो जाता है तब बर्फ़ी हमारी पूरी टेस्टी बनती है। मैदा भी अच्छी तरह अगर हम भून दें तो बर्फ़ी हमारी पूरी टेस्टी बर्फ़ी। मैदा को अच्छी तरह हम ब्राउन कर देते हैं तो मैदे की भी बर्फ़ी बहुत टेस्टी बनती है, आटे की भी बर्फ़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो बस आपको ध्यान रहे, जब आपको मैदा, besan या आटे की बर्फ़ी बनानी हो, अच्छी तरह घी में भूनना होता है और देर तक भूनना होता है। जब पूरी सुगंध आने लगती है, अच्छी तरह भून जाती है, तभी हमारी बर्फ़ी पूरी टेस्टी बनती है। आपको ये भी याद रहे, कभी एक चम्मच घी से हमारी बर्फ़ी टेस्टी नहीं बनती। तो इस तरह हमारी बर्फ़ी टेस्टी बनके तैयार है।
और दोस्तों, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ज़रूर दबाएं।
तो दोस्तों अब हम बनाएंगे सिक्स वाली रेसिपी कोकोनट का रोस्टेड पेड़ा। ये बहुत टेस्टी पेड़ा बनके तैयार होता है। तो Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे coconut रोस्टेड पेड़ा। ये देखिए ये बहुत सॉफ्ट और टेस्टी पेड़ा बनके तैयार होता है। तो हम रेसिपी शुरू करते हैं। ये बहुत सरल सी रेसिपी है, आसानी से आप अपने घर में भी बना सकते हैं। तो उसके लिए हमने मीडियम फ्लेम पे गैस ऑन किया है। एक पैन रखा है, इस पैन में हमने दो चम्मच घी ऐड किया है। हमने वन फोर कप से आधा ऐड किया, मतलब दो चम्मच हमने घी ऐड किया है। ग्राम में बताएं तो ये तीस ग्राम तक हमने घी ऐड किया है। इसको हमने गरम कर लिया है मीडियम सेक पे। जब पैन हमारा गरम हो जाता है, घी मेल्ट हो जाता है, तो इसमें हमने एक कप coconut बुरादा ऐड किया है। ये डेसिकेटेड कोकोनट है, इसको हम पहले रोस्ट करेंगे। ये देखिए इस थोड़े से घी में हम इसको धीरे धीरे कम फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। जब ये अच्छी तरह ब्राउन हो जाता है तब हम पेड़े बनाएंगे। तो इसको हम रोस्ट करते हैं घी में और बहुत हल्के सेक पे करते हैं। ये धीरे धीरे कुछ समय बाद ब्राउन होने लगता है। यहाँ आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखना है, कम फ्लेम पे हमें देर तक इसको रोस्ट करना है। ये देखिए धीरे धीरे जब ये हमारा कोकोनट ब्राउन हो जाता है तब हमारी रेसिपी टेस्टी बनती है। ये देखिए तो इस तरह हम ब्राउन कर लेंगे, अच्छी तरह हमने रोस्ट कर दिया है। अब इस पैन को उतार कर हमने दूसरे गैस चूल्हे पे बंद वाले पे रख दिया। यहाँ ये ठंडा हो रहा है। अब यहाँ देखिए मीडियम फ्लेम पे हमने गैस ऑन किया है, एक पैन रखा है। इस पैन में हमने एक कप से थोड़ा कम, मतलब हमने 200 ग्राम तक शुगर ऐड किया है और इसको हम पैन में फैला देते हैं। इस शुगर को हम कैरीमल बनाएंगे। तो यहाँ हमने मोटे तले का पैन रखा है और इसमें हम मीडियम सेक पे कैरीमल होने देते हैं। ये देखिए थोड़ी देर बाद ये हमारा चीनी अपने आप पिघलने लगता है। ये देखिए और थोड़ा-थोड़ा ये ब्राउन होता है क्योंकि इसका कैरीमल बनना, इसमें जैसे जैसे सेक लगता है नीचे से ये हमारा हल्का हल्का सा ब्राउन होने लगता है। तो इसको हम मिक्स भी करते जाएंगे। बस ये ध्यान रहे कि शुगर हमारा जले ना, बिल्कुल हल्का हल्का सा ब्राउन हो और धीरे धीरे एक कैमरालाइज होते रहे। हल्का हल्का जब ये ब्राउन कलर का हो जाता है तब हमारी रेसिपी टेस्टी बनती है। तो इस तरह पहले शुगर को हम कैरीमल सा बना लेंगे। ये देखिए ये हल्का हल्का जैसे जैसे सेक लगता है वैसे ये हल्का हल्का ब्राउन होता जाता है। तो इस तरह ये सारा पिघल जाए तब तक हम इसको बनाते रहेंगे। ये देखिए तो इस तरह शुगर में दाने से ख़त्म हो जाते हैं, मेल्ट होते रहते हैं और हल्का हल्का ब्राउन सा होता रहता है। तो इस तरह शुगर को पहले हम कैरीमल बना लेते हैं। जब ये बिल्कुल प्लेन सा बन जाता है, ये देखिए दाने से पूरे ख़त्म हो जाते हैं और अच्छी तरह ये पिघल जाता है। ये देखिए अब इसमें दाने ख़त्म है। अब क्या करेंगे, इसमें हम दो कप दूध ऐड करेंगे। तो पहले दूध हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे, पहले हमने एक कप लिया है और इस तरह हम थोड़े-थोड़े डालते जाते हैं और मिक्स करते जाते हैं। दूध को इकट्ठा डालने से ये होता है कि जल्दी हमारा शुगर जो है घुलता नहीं है, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा हम डालते हैं जिससे ये उबलता रहता है और हमारा शुगर दोबारा घुल जाता है। तो इस तरह हमने एक कप दूध ऐड किया। अभी ये देखिए अभी शुगर थोड़ा सा मोटा है, ये पिघल रहा है। अब इसमें ये पिघल जाएगा, जैसे जैसे ये उबलता रहेगा वैसे वैसे ये शुगर दोबारा पिघल जाएगा। तो इस तरह ये कैरीमल सा कलर बन जाता है। ये देखिए इस तरह कैरेमल बनाने से हमारे जो पेड़े बनते हैं बहुत टेस्टी बनते हैं। तो इसमें हम दोबारा एक कप दूध अभी हम और ऐड करेंगे। ये देखिए इस दूध में मलाई भी जमा हुआ है, दूध पहले से उबला हुआ था इसलिए हमारा इसमें मलाई भी जमा हुआ था। तो इस तरह हमने दो कप दूध ऐड किया। अब दूध को हम एक कप रहने देते हैं, इसको थोड़ी देर पकाते हैं। जब ये गाढ़ा होके एक कप रह जाता है तब इसमें हम अपना कोकोनट ऐड करेंगे जो हमने पहले से ब्राउन करके रखा है। तो ये देखिए दूध हमारा पक रहा है, अच्छी तरह ये देर तक पकता रहता है। जब ये दूध हाफ रह जाता है, ये हमने दो कप दूध ऐड किया है, जब ये एक कप हमारा गाढ़ा होके बच जाता है तो इसमें हम कोकोनट ऐड करते हैं। तो ये देखिए ये गाढ़ा भी हो गया है, ये एक कप तक हमारा बचा हुआ है। अब इसमें हम क्या करेंगे, जो हमने कोकोनट ब्राउन करके रखा है वो हम ऐड कर देंगे। साथ में आप इलायची का पाउडर टेस्ट के लिए भी डाल सकते हो। तो यहाँ देखिए इस तरह ये गाढ़ा जब हो जाता है तो हमने इलायची का पाउडर जो हम शुगर में मिक्स करके पीसा हुआ है, इसलिए थोड़ा सा सफ़ेद कलर का है। अब इसमें हम डाल देंगे अपना ब्राउन किया हुआ कोकोनट। ये देखिए ये इस तरह हम डाल देंगे। अब इस दूध में डालने से जब दूध हमारा गाढ़ा जब हो जाता है और दूध में डालने से ये जो कोकोनट होता है ये अच्छी तरह अब्जॉर्ब कर लेता है और पूरा सॉफ्ट बन जाता है। इस तरह की रेसिपी हमारी बहुत टेस्टी बनती है। शुगर का कैरीमल बना के जो हम अपना कोकोनट बनाते हैं तो ये बहुत टेस्टी रेसिपी बन के तैयार होती है। तो इस तरह आज हम कोकोनट को पूरा रोस्ट भी किया है और इस तरह हम दूध में इसको पका भी लिया है। ये देखिए दूध हमारा जब पूरा अच्छी तरह गाढ़ा हो जाता है और ये कोकोनट के साथ सूख जाता है, तब हम क्या करेंगे, इसके पेड़े बनाते हैं। तो पेड़े बनाने के लिए इसको हमें ठंडा करना पड़ेगा। ये देखिए जब हमारा पैन छोड़ने लगता है, इसमें हमारा पैन में नहीं चिपकता है, तो ये हमारी पेड़े बनने की स्थिति में आ जाती है। अब गैस का फ्लेम हमने बंद करके दूसरे बंद चूल्हे पे इसको हमने उतार के रख दिया है। अब यहाँ थोड़ी देर इसको ठंडा होने देते हैं, उसके बाद में हम बनाएंगे इसके पेड़े। ये पेड़े बेहद टेस्टी बनते हैं। इस तरह की रेसिपी आप घर में ज़रूर ट्राई करना। ये रेसिपी हमारी घर में कुछ सामानों से ही बन जाती है जो कि हमेशा हमारे घर में मौजूद रहता है, तो इससे हमारी टेस्टी रेसिपी बन जाती है। कोकोनट भी हमारे रसोई में होता है और दूध तो हमेशा होता है, तो इससे ये बहुत टेस्टी रेसिपी बनके तैयार होती है। और ये देखिए ठंडा होके इस तरह जब हमारे फिंगर से गोली बन जाती है, हाथों में चिपकती नहीं है, तो बस हमारा पेड़े के लिए तैयार है। यहाँ तक कि आप इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हो। तो हम बनाएंगे आज पेड़े। ये देखिए इस तरह हम जब ठंडा हो जाता है तो गोल गोल से इसको हम पेड़े बना के और एक बटर व पेपर वाली कटोरी में रखते जाते हैं। ये देखिए पहले इस तरह बना लेंगे, फिर हम बटर पेपर वाली कटोरी में रख देंगे। इससे हमारे जो पेड़े हैं देखने भी, भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए इस तरह दो पीस हमने बना लिया। उसके बाद में हम सारा बना लिए हैं। अब ये देखिए इसको आप किसी बटर पेपर वाली कटोरी में रखिए या आप वैसे रखिए, कोई बात नहीं, इसमें कोई ज़रूरी नहीं सजावट करने के लिए। ऐसे भी आप बना के खा सकते हैं, क्योंकि हमें तो पेड़े खाना सजावट करने की क्या ज़रूरत है। ये आसानी से अपने रसोई में ऐसी रेसिपी आप टेस्टी बना सकते हो। और हाँ दोस्तों, हमारे चैनल पे जाएं तो हमारे चैनल पे बहुत सी टेस्टी रेसिपी मौजूद है, आप देख सकते हैं मिठाइयों की, सब्जियों की।
नमकीन की। तो इस तरह की रेसिपी आप हमारे चैनल पे जाके आसानी से देख के और बना सकते हो। ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट और टेस्टी रेसिपी बनके तैयार है। ये खाने में बेहद टेस्टी है और पूरी मुलायम सी होती है। ये बिल्कुल शुद्ध घी का स्वाद आता है इस पर, क्योंकि इसमें मलाई जैसा हमने दूध भी ऐड किया है और ये रेसिपी हमारी पूरी दानेदार बनके तैयार है।
और दोस्तों, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ज़रूर दबाएं।